हेलो एवरीवन, आप सभी का इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। और मैं RAHUL SINGH SOLANKI QUANTUM MECHANICS के अंदर पार्ट नंबर 25 आज अपन लेकर आए, ठीक है, जो आपके third year BEd third year and BSc third year के अंदर चलती है। तो QUANTUM MECHANICS में अपन ने इससे पहले वाले पार्ट में देखा था कि अपन ने ऑपरेटर पढ़ रहे थे। अपन ऑपरेटर क्या होता है और टाइप्स ऑफ ऑपरेटर ये अपन ने पढ़ लिया था, ठीक है। ऑपरेटर का मतलब कि एक ऐसे फंक्शन पर अगर अपन ऑपरेटर लगाएंगे तो वो फंक्शन क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। तो ये अपन ने देखा था ऑपरेटर के अंदर कि ये कोई फंक्शन है, इसके ऊपर अपन ने ए ऑपरेटर लगाया तो अपने पास एक नया फंक्शन फाई प्राप्त हो जाता है, ये अपन ने देख लिया था। फिर इसके बाद मैंने आपको बताया था टाइप्स ऑफ ऑपरेटर, लीनियर के प्रकार, मतलब ऑपरेटर के प्रकार, लीनियर ऑपरेटर पढ़ा था, ठीक है, यूनिटी ऑपरेटर पढ़ा था, नल ऑपरेटर पढ़ा था, और एक अपन ने पढ़ा था एडजॉइंट, संलग्न संकारक, जो मैंने आपको पहले ही पढ़ा था, इंपॉर्टेंट है, संलग्न ऑपरेटर और हर्मिटी ऑपरेटर, इन दोनों के लिए एक अपन इक्वेशन, हर्मिटी संकारक भी बहुत अच्छा है। एक इक्वेशन बनी थी अपन ने कि अपने पास अगर दो ऑपरेटर, ठीक है, अगर ये पहला ऑपरेटर इस साई के साथ एडजस्टमेंट हो रहा है, ठीक है, और दो फंक्शन, अगर आपके पास दो फंक्शन और आपके पास दो फलन हो ऐसे, तो अब इसको वापस अपन ऐसे बता सकते थे लास्ट में कि साई स्टार आपका बाहर और ये ऑपरेटर दूसरा किसके साथ लगेगा, फाई के साथ, डी वी आयतन अल्पा। ये इक्वेशन आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है। एडजॉइंट ऑपरेटर में भी आई थी। और फिर अपने देखा हर्मिटी संकारक, हर्मिटी संकारक क्या बनेगा, हर्मिटियन ऑपरेटर जब दोनों एडजॉइंट ऑपरेटर एक दूसरे के इक्वल हो। एडजॉइंट ऑपरेटर अपन कैसे लिख सकते हैं, ए का ये एडजॉइंट ऑपरेटर है, ठीक है, ए प्लस, अगर ये दोनों बराबर हो तो इसका मतलब एक बार इस फंक्शन के साथ लगाना है, ये फंक्शन ऐसा कैसे रहेगा, और दूसरे बार में इस फंक्शन के साथ लगाना। तो ये हर्मिटी संकारक की समाकलन की शर्त अपन ने देख ली थी। और इसमें अपन ने देखा था कि ऊर्जा संकारक iota H cross del by del T, संवेग संकारक minus iota H cross del and Hamiltonian संकारक जो था minus H cross square upon two M del square plus V R T. ये सारे हर्मिशियन ऑपरेटर होते हैं। लास्ट में उदाहरण देखे थे अपन ने, ये सारे आपके क्या होते हैं, हर्मिटी संकारक होते हैं। आज मैं आपको सिद्ध करके बताऊंगा कि ये जो ऊर्जा संकारक है ना, ये वास्तव में ये मान होता नहीं होता। ये क्वेश्चन कराऊंगा आपको, संवेग का जो ये लिखा है ये होता नहीं होता, कैसा आया मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। और ये तीनों हर्मिटी ऑपरेटर भी होते नहीं होते, उसका भी अपन क्वेश्चन सोल्व करेंगे। तो चलो आइए, ऑपरेटर की ध्यान रखना 24 पार्ट से स्टार्ट है, इसलिए आप 24 पार्ट देखोगे तब जाके आगे से आगे आपको समझ में आएगा। तो आज मैं आपको एक कुछ टेबल बना देता हूँ, उसमें सबके ऑपरेटर हैं। टेबल है आपकी कि some linear operator for QUANTUM MECHANICS, some linear operator for QUANTUM MECHANICS, ठीक है। QUANTUM MECHANICS के अंदर कुछ लीनियर ऑपरेटर हैं, उसके बारे में अपन पढ़ते हैं। तो इधर तो हो जाएगी आपकी राशि क्वांटिटीज, चार राशियाँ क्वांटिटीज बोलेंगे अपन इसको, और इधर उसका हो जाएगा संकारक, ठीक है, इधर उसका क्या हो जाएगा, लीनियर ऑपरेटर।
ठीक है, आपको टेबल बनानी है ऐसे, और टेबल के अनुसार अपन बताएंगे किसका क्या मान होता है। सबसे पहले स्थिति नंबर एक, अगर आपके पास कोई राशि हो स्थिति, ठीक है, जिस स्थिति क्या हो सकती है, एक्स हो सकती है, वाई हो सकती है या जेड, तो इसका ऑपरेटर भी वही होगा। ध्यान रखिएगा, अगर आपको स्थिति दे रखी हो, स्थिति का ऑपरेटर बताना है तो स्थिति का ऑपरेटर वही रहेगा। ठीक है, अगर आपको संवेग दे रखा हो, सेकंड राशि अपन लेते हैं संवेग, जिसको अपन पी से लिखते हैं, ये तो कोई राशि है और इसका ऑपरेटर क्या होता है, minus iota h cross del. कैसा है अभी मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा। ये पी का ऑपरेटर क्या हो गया आपके पास, minus iota h cross del. या अगर आपके पास संवेग के घटक हो, अगर मैं क्या ले लूँ यहाँ पर, संवेग के घटक, ठीक है, संवेग के घटक क्या हो गए, P X P Y P Z, P X P Y और पी जेड। अब आपको पता पी का पूरा मान ये है, तो पी एक्स पहले वाले का क्या हो जाएगा, minus iota h cross del by del x. ठीक है, इसी प्रकार पी वाई का क्या हो जाएगा, minus iota h cross del by del Y. वही ऑपरेटर है संकारक डेल, उसी प्रकार सेट होता है। ठीक है, और last <coughs> sorry P Z, P Z का कितना हो जाएगा, minus iota h cross del by del Z. ये अपने पास तीनों के अलग अलग आ गए, पी एक्स का ये हो गया, पी वाई का ये हो गया और पी जेड का ये हो गया, संवेग का घटक हो गया। अब अपन देखें काइनेटिक एनर्जी का घटक, फोर्थ नंबर है आपके पास काइनेटिक एनर्जी, जिसको अपन कैसे लिखते हैं, P square by two M. Generally अपन ऐसे लिखते हैं चल राशि, और अगर आप इसका घटक देखोगे तो ये हो जाएगा mine operator minus h cross square by two m del square. ठीक है, ये इसका घटक हो गया, ये इसका ऑपरेटर हो गया। ये आपको ये ना याद रखना ये चीज़ें। काइनेटिक एनर्जी हो गई, फिर उसके बाद है पोटेंशियल एनर्जी, जिसको अपन वी आर टी से लिख रहे हैं, वी आर टी। ठीक है, इसका वही होगा वी आर टी। पोटेंशियल एनर्जी का लीनियर ऑपरेटर वी आर टी होता है। ध्यान रखिएगा, अपन ने QUANTUM MECHANICS के अंदर काइनेटिक एनर्जी को तो P square by two M के रूप में लिया है और पोटेंशियल एनर्जी को श्रोडिंगर इक्वेशन के रूप में वी आर टी के रूप में लिखा है। ठीक है, कुल ऊर्जा अगर आप यहाँ से इसके अनुसार टोटल एनर्जी देखते हो, कुल ऊर्जा ई बराबर kinetic energy plus potential energy, तो दोनों का ऑपरेटर क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा, तो अपने पास हो जाएगा हैमिल्टोनियम ऑपरेटर के रूप में आ जाएगा। कुल ऊर्जा का जो होगा ये है ना, कुल ऊर्जा ई बराबर क्या है आपके पास, P square upon two M plus V R T, तो इसका हो जाएगा आपके पास एच बराबर minus h cross square upon two m del square plus V R T. कुल ऊर्जा का ऑपरेटर ये हो जाएगा, जहां एच क्या है, हैमिल्टोनियम ऑपरेटर, एच क्या है आपका हैमिल्टोनियम, एच आपका कौन सा लिख दिया अपन ने, हैमिल्टोनियम संकारक।
ठीक है, हैमिल्टोनियन ऑपरेटर हो गया आपका पूरा, इसको शॉर्ट रूप में लिख दिया। ये अपन चाहे तो एक बार कुल ऊर्जा का ऐसे भी लिख सकते हैं, कुल ऊर्जा का अगर आपके पास सिर्फ ई दिया रखी हो, कुल ऊर्जा अगर आपके पास सिर्फ क्या हो ई, तो इसका होता है iota H cross del by del T, iota H cross del by del T, ठीक है। एक मैं बता देता हूँ, कोणीय संवेग का घटक भी बता सकता हूँ मैं आपको, नंबर 1 2 3 4 5 6 7 और एक लास्ट बचा अपने पास 8, एंगुलर मोमेंटम, कोणीय संवेग। कोणीय संवेग को अपन कैसे लिखते हैं, एल बराबर आर क्रॉस पी, ये होता है कोणीय संवेग। एल बराबर क्या होता है आपके पास, आर क्रॉस पी। अगर आप इसका ऑपरेटर बताना चाहो तो आपको पता है अपन कैसे लिख सकते हैं, एल कोणीय संवेग, अगर एल ऑपरेटर हो तो आपको पता है स्थिति का तो वो का वही रहता है, आर क्रॉस पी का क्या चेंज हो जाता है, पी का ऑपरेटर क्या होता है, minus iota H cross del, ये होता है R cross minus iota H cross del. जब आप इसको फाइनली सोल्व करोगे तो आपके पास एल का ऑपरेटर निकल जाएगा minus iota H cross R cross del. देखिए आप, ये अपने पास जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट आपके ऑपरेटर है, लीनियर ऑपरेटर है, उनका बहुत रोल रहेगा आगे आप न्यूमेरिकल सोल्व करोगे उसमें काम आएगा। तो एक बार अपन वापस देख लेते हैं, आइए ये टेबल आपको बनानी है कि इधर अपन ने राशियाँ ली और इधर अपन ने क्या देखा, लीनियर ऑपरेटर देखा। तो अगर आपके पास पोजीशन देख रही हो कण की पोजीशन एक्स वाई जेड, तो उसका ऑपरेटर भी वही रहेगा एक्स वाई और जेड, ठीक है। अगर आप संवेग पी लिखते हो तो पी का ऑपरेटर होता है minus iota H cross del, मतलब आप जब भी कोई न्यूमेरिकल सोल्व करोगे वहाँ संवेग पी का ऑपरेटर लगाना है तो इसका मतलब ये मान लगाना है minus iota H cross del. या अगर इसके घटक आ जाए पर्टिकुलर कोई एक डायरेक्शन हो तो पी एक्स हो तो उसका घटक क्या हो जाएगा minus iota H cross del by del X, P Y हो तो उसका ऑपरेटर क्या हो जाएगा minus iota H cross del by del Y, और पी जेड हो तो उसका ऑपरेटर क्या हो जाएगा minus iota H cross del by del Z, इसलिए अलग अलग वैल्यू हो गई, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी है, किसी कण की काइनेटिक एनर्जी अपन लिखते हैं P square by two M. अगर आपको काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर के रूप में लिखनी तो क्या हो जाएगी minus H cross square by two M del square, ठीक। पोटेंशियल एनर्जी वी आर टी होती है, उसका ऑपरेटर भी ये होता है वी आर टी. अगर अपन इन दोनों को ऐड कर ले, kinetic energy plus potential energy, तो इसका ऑपरेटर ये ऐसे हो जाएगा एच पर्टिकुलर एक छोटा कर दिया जिसको अपन बोलेंगे हैमिल्टोनियन संकारक, ठीक है। और एक अलग से होती है, अगर आपको कुल ऊर्जा ई नॉर्मल ई बतानी है तो वो होता है iota H cross del by del T. अभी अपन प्रूव करेंगे ये और ये मान कैसा है, दो अपन मान प्रूव करके बता देंगे, इसका मतलब सारे मान अपने सही है। फिर आपको अगर कोणीय संवेग का निकालना है तो एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, आर क्रॉस पी, ठीक है। तो आर ऐसा कैसे ही पोजीशन का कोई ऑपरेटर नहीं होता है और पी का ऑपरेटर अपने को पता minus iota H cross del, तो फाइनली एल का ऑपरेटर क्या हो जाएगा माइनस आयोटा एच क्रॉस आपका बाहर आर क्रॉस डेल, ठीक है। तो ये आप टेबल, टेबल इसको आप बना लीजिएगा और एक दो बार जब आप इसको रीड करोगे ना तो आपको ये टेबल अच्छे से याद हो जाएगी। तो चलो आइए मैं आपको ये बताता हूँ यही क्वेश्चन जो अपन ने देखा ना कि संकारक संवेग का घटक पी एक्स ये होता है, ये निकाल लिया तो इसका मतलब ये भी निकाल सकते हैं, ये भी निकाल सकते हैं, ये फाइनली अपन यही लिख सकते हैं, या ऊर्जा का घटक ये होता नहीं होता। अब एक क्वेश्चन आपका, अब अपन आज क्वेश्चन ही करेंगे, इसमें सारे क्वेश्चन ही चलते हैं और क्वेश्चन ही एक प्रकार से टॉपिक है, ध्यान रखिएगा। अब इसमें ऑपरेटर में सारे आपके क्वेश्चन चलेंगे, क्वेश्चन है वही एक प्रकार का आपका टॉपिक है। यहाँ आप इसको चाहो तो इस क्वेश्चन को आप न्यूमेरिकल समझे, चाहे आप इसको टॉपिक समझे, एक ही बात है। तो चलो आइए अपन देखते हैं। क्वेश्चन है, सिद्ध करो, सिद्ध करो संवेग संकारक, प्रूव डेट संवेग संकारक पी एक्स का घटक, पी एक्स का घटक minus iota h cross del by del x तथा एनर्जी ऑपरेटर तथा ऊर्जा संकारक energy operator iota h cross del by del t होता है। ये होता नहीं होता है, अपन दोनों प्रूव कर रहे हैं, ठीक है। चलो आइए इसको अपन प्रूव करते हैं। आपको ऐसे कैसे ही करना है जैसे मैं करा रहा हूँ। सॉल्यूशन, भाई संवेग संकारक का ये घटक और इसका ऑपरेटर का ये घटक होता है या नहीं होता है। तो अपन लिखेंगे कि श्रोडिंजर समीकरण का सामान्य हल, श्रोडिंजर समीकरण का सामान्य हल जब जनरल अगर अपन इसका सॉल्यूशन देखते हैं तो एक समतल तरंग समीकरण द्वारा दिया जाता है। श्रोडिंजर समीकरण का सामान्य हल एक समतल तरंग समीकरण से दिया जाता है, एक समतल तरंग समीकरण से दिया जाता है। श्रोडिंजर समीकरण का सामान्य हल एक समतल तरंग समीकरण से दिया जाता है, ठीक है। अब ये समतल तरंग समीकरण क्या होती है कि इधर लिखता हूं मैं, साई एक्स टी बराबर साई जीरो ई की power iota upon h cross P x x minus E T, ठीक है। ये जनरल इक्वेशन होती है। अब एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इसको आप याद रखना है, ज़्यादा रू आपने क्या कि अपन को ज़्यादा डीपली नहीं जाना पड़ता है। जब आप एमएससी करोगे ना, एमएससी के अंदर आपके QUANTUM MECHANICS का भी पूरा एक वैसे का वैसे पेपर आएगा, तो उसमें आगे से आगे पार्ट। जब आप पोस्ट ग्रेजुएशन फिजिक्स में करते हो वहाँ पर बहुत लेंदी आएगा, वहाँ पर और श्रोडिंगर समीकरण का आगे हल आएगा। तो अपन इसका जब जनरल हल करेंगे ना तो एक अपने पास ऐसे समीकरण बनेगी, साई एक्स टी बराबर साई जीरो ई की power iota h cross P x s minus E T, जो संवेग और एनर्जी पर डिपेंड करने वाली समतल तरंग समीकरण बनेगी, जिसका साई जीरो क्या होता है, उसका मैक्सिमम मान होता है, अपन बताते हैं आयाम होता नहीं होता उस प्रकार, ठीक है।
अब अपन क्या करते हैं, इसका डेल बाई डेल एक्स लगाते थे इसी समीकरण के आगे। भाई एक ऑपरेटर लगा रहा हूँ मैं यहाँ पर, डेल बाई डेल एक्स, दोनों तरफ अपन ने इसको मल्टीप्लाई कर दिया, डेल बाई डेल एक्स है, तो आपकी समीकरण क्या हो गई, del by del x psi zero. बस ये ध्यान रखिएगा, ये समीकरण आपको याद रखनी है, और सॉल्यूशन चाहिए तो एमएससी की बुक में सारा मिल जाएगा QUANTUM MECHANICS. साई जीरो ई की power iota upon h cross P x x minus E T, ठीक है, ये अपन ने साई जीरो लगा दिया। अब आपको पता है अवकलन करना आपको आता है, कैसे कर सकते हैं अपन, तो एक बार तो हो जाएगा आपका del upon del x psi x t, ठीक है, ये अपन पहले के लिए कर रहे हैं ना, संवेग पी एक्स का घटक, साई एक्स टी बराबर, अब कौन मान बाहर आएगा, ये बाहर आ जाएगा भाई, ई की पावर इसका अवकलन होगा तो आपको अवकलन करना आता है, iota upon h cross P x बाहर और बाकी सारा मान आपका वापस अंदर आ जाएगा। कैसे, साई जीरो वापस एक बार ऐसा कैसे आएगा, ई की power iota upon h cross P x x minus E T, ठीक है, ये मान आपका ऐसा कैसे अंदर आ गया। अब अपने को पता है कि आप चाहो तो इसको ऐसे लिख सकते हो डायरेक्ट, ये एक बार अपन इसको सोल्व कर लेते हैं। समीकरण एक से, समीकरण एक से कि ये पीछे वाला मान वापस किसके बराबर हो गया आपके साई एक्स टी के बराबर आ गया, तो अपन लिख सकते हैं del upon del x psi x t बराबर iota upon h cross, iota upon x cross P x, और यहाँ से क्या बच गया, ये साई एक्स टी। भाई साई जीरो ई की power iota upon h cross, इस पूरे मान को मैं क्या लिख सकता हूँ, साई एक्स टी से, ठीक है। तो ये दोनों आपके वेव फंक्शन कट गए, तरंग फलन से तरंग फलन कट गया, और इसको आप इधर भेज दीजिए या उपरोक्त समीकरण को आप आयोटा एच क्रॉस से गुणा कर लीजिए, तो अपने पास इक्वेशन क्या बन गई यहाँ पर, del upon del x, del upon del x बराबर iota upon h cross P x, ठीक है। दोनों तरफ आयोटा एच क्रॉस से गुणा करने पर कीजिए आप गुणा, इधर क्या हो जाएगा, iota h cross del by del x बराबर iota h cross into iota upon h cross P x, ठीक है। एच क्रॉस से एच क्रॉस कट गया, आपको पता है iota iota square minus one हो जाएगा, तो अपने पास क्या आएगा, iota h cross del by del x बराबर माइनस पी एक्स, या यूँ कहे तो पी एक्स बराबर minus iota h cross del by del x. ये आ गया, तो बताया था मैंने आपको, बाद में सोल्व करके बताऊंगा। ये आपका पहला घटक है। इस प्रकार है ना, संवेग का जो ऑपरेटर होता है ना पी एक्स, वो क्या होता है, minus iota h cross del by del x, मतलब अपनी ये आप अगर वही लिखोगे तो इसका डेल अपॉन डेल वाई हो जाएगा, जेड लिखोगे तो डेल अपॉन डेल जेड। इस प्रकार अपन संवेग का घटक बता सकते हैं। तो अपना एक तो हो गया ये। अब अपने को निकालना ऊर्जा संकारक, करना कुछ नहीं, समीकरण यही होगी, आपको इसका टी के सापेक्ष अवकलन करना, तब अपने पास डेल अपॉन डेल टी आएगा। अपने क्या किया कि श्रोडिंजर समीकरण का सामान्य हल एक समतल तरंग समीकरण से दिया जाता है, और समतल तरंग समीकरण क्या है आपकी, साई एक्स टी बराबर साई जीरो ई की power iota upon h cross P x S minus E T, ये जनरल इसकी इक्वेशन होती, ठीक है। फिर अपन इसमें देखा इसका अपन ने डेल बाई डेल एक्स किया, इधर भी del upon del x psi x t बराबर इधर भी डेल अपॉन डेल एक्स ये मान लिखा। तो यहाँ पर इसका एंट्री इसका हुआ डिफरेंशियल, तो आयोटा अपॉन एच क्रॉस आगे पी एक्स भी आ गया, एक बार पूरी समीकरण ऐसे कैसे आएगी, तो इस वापस इस पूरी समीकरण को मैं किसके बराबर लिख सकता हूँ, साई एक्स टी के बराबर। तो अपन ने लिख दिया साई एक्स टी से आपका साई एक्स टी कट गया, तो अपने पास क्या आ गया डेल अपॉन डेल एक्स बराबर iota upon h cross P x, ये इक्वेशन बन गई, ठीक है। फिर मैंने क्या किया, दोनों तरफ आयोटा एच क्रॉस से मल्टीप्लाई कर दिया। इस इक्वेशन को अपन क्या करें, दोनों तरफ आयोटा एच क्रॉस है, तो इधर क्या बन गया iota h cross del by del x, और ये एच क्रॉस से एच क्रॉस कट गया, आयोटा आयोटा स्क्वायर माइनस, इस माइनस को इधर भेज दिया, ठीक है। अब अपन इसी के अंदर एनर्जी के लिए निकालते हैं, वही समीकरण आपकी वापस, तो वहाँ पर लिखेंगे फॉर एनर्जी ऑपरेटर, ठीक है, वापस वही इक्वेशन आएगी, अपन लिखेंगे for energy operator, energy operator, जो एनर्जी ऑपरेटर है वो कैसा आएगा, तो अपन इसको डेल अपॉन डेल टी, समीकरण एक से, ठीक है, समीकरण एक से वही चीज़ यहाँ पर क्या हो जाएगा आपके पास del upon del t psi x t बराबर del upon del t psi zero e की power iota upon h cross P x x minus E T, ठीक है, ये आपके पास मान हो गया, दोनों मान रख लिए अपन। अब आप आगे देखिए, इसका आप डिफरेंशियल करोगे तो कैसे होगा, आपको पता है इसमें माइनस भी बाहर आएगा, तो इधर तो हो गया आपके पास del upon del t psi x t बराबर, अब ये माइनस भी आएगा बाहर, तो minus iota upon h cross E, E बाहर आ गया, बाकी मान ऐसा कैसे ही साई जीरो ई की power iota upon h cross P x x minus E T, ठीक है। अब वापस वही समीकरण एक से इस पूरे मान को, पीछे वाले मान को अपन क्या लिख देंगे, समीकरण एक से, पीछे वाला मान आपका क्या हो जाएगा, वही चीज़ है ना, पीछे वाला मान आपका क्या हो जाएगा साई जीरो, ये पूरा मान साई एक्स टी के बराबर है, तो अपने पास क्या हो जाएगा del upon del t psi x t, del upon del t psi x t बराबर minus iota upon h cross E, पीछे भी क्या हो जाएगा आपके पास साई एक्स टी। ये पूरी वैल्यू किसके इक्वल थी, साई एक्स टी के इक्वल थी। तो अब देखिए यहाँ पर साई एक्स टी से आपका साई एक्स टी कट गया, ठीक है। उपरोक्त मान को आयोटा एच क्रॉस से मल्टीप्लाई कीजिए आप, उपरोक्त मान को आयोटा एच क्रॉस से गुणा करने पर ठीक है, आयोटा एच क्रॉस से गुणा करोगे तो इधर आ जाएगा iota H cross del by del T बराबर इधर क्या हो जाएगा आपके पास माइनस ऐसा कैसे ही iota H cross into iota upon H cross E. ठीक है, एच क्रॉस से एच क्रॉस कट गया, आयोटा स्क्वायर, आयोटा स्क्वायर की पावर माइनस वन होती है, माइनस और माइनस पहले चल रहा है, माइनस माइनस प्लस, तो फाइनली एनर्जी ऑपरेटर ई का मान कितना होता है, iota H cross del by del T. ठीक है, अब देखिए ऐसे अपने पास मान आया। मोमेंटम का ऑपरेटर बता दिया, मोमेंटम का ऑपरेटर कितना होता है, minus iota H cross del by del X, और एनर्जी ऑपरेटर कितना है आपके पास, एनर्जी ऑपरेटर आया iota H cross del by del T, यानी पूरा आपका किस पे डिपेंड करता है, टाइम के ऊपर डिपेंड करने वाला ऑपरेटर आया। तो अपन ऐसे ऐसे इस प्रकार बता सकते हैं। ठीक है, अपन ने जो टेबल में लिखा था उसको अपन ने यहाँ पर सोल्व कर लिया। अब अपन इसमें क्या देखेंगे कि मैंने आपको जब हर्मिशियन ऑपरेटर बताया था, हर्मिटी ऑपरेटर होता है, तो उसका मैंने एग्जाम्पल लिखाया था, आप पीछे देखना चौथा या पांचवा इसका पार्ट था टाइप्स ऑफ ऑपरेटर में, तो मैंने आपको उसमें प्रकार में अंदर लिखाया था कि जो संवेग ऑपरेटर होता है, ऊर्जा ऑपरेटर होता है और हैमिल्टनियन ऑपरेटर होता है, ये सारे हर्मिटी ऑपरेटर होते हैं। उदाहरण देखिएगा आप कि संवेग संकारक, ऊर्जा संकारक और हैमिल्टोनियम संकारक सारे कौन से होते हैं, हर्मिटी संकारक होते हैं। आज अपन इसको प्रूव कर रहे हैं। क्वेश्चन पूछ करते हैं, क्वेश्चन आपको ऐसे पूछ सकते हैं कि सिद्ध करो कि संवेग संकारक हर्मिटी संकारक होता है। तो चलो आइए आज अपन इसको कैसे करना है क्वेश्चन को, आइए अगला क्वेश्चन करते हैं अपन। अगला क्वेश्चन हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर टू, सिद्ध करो संवेग संकारक, जो संवेग संकारक जो होता है ना आपका, वो क्या होता है, हर्मिटी संकारक होता है। संवेग संकारक हर्मिटी संकारक होता है। ठीक है, चलो आइए अपन इसको सिद्ध करते हैं कि वास्तव में जो संवेग संकारक है वो आपका हर्मिशियन ऑपरेटर होता हो नहीं होता है। तो अपन जानते हैं, सॉल्यूशन देखिए, संवेग संकारक को अपन कैसे लिखते हैं, पी से। ठीक है, संवेग संकारक को अपन पी से लिखते हैं और ये मान कितना होता है, minus iota H cross del, या मान लिया मैं इसको फिलहाल ऐसे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, अपनी संवेग ऑपरेटर को पी से ना रिप्रेजेंट कर कर किससे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ऐसे, या आप चाहो तो पी भी लिख सकते हो, ऐसा कोई इशू नहीं, अपन पी से लिखेंगे सीधा इसको। ठीक है, पी बराबर minus iota H cross del होता है। अब अपन जानते हैं कि माना दो अपने पास फलन है, माना देखिए आप कैसे क्वेश्चन करते हैं अपन, साई वे फाई दो सुपरिभाषित अपने आप में अलग अलग उनकी डिपेंड। ठीक है, माना साई वे फाई दो सुपरिभाषित तरंग फलन है, ठीक है, अपने पास दो फन गए, साई वे फाई, दो सुपरिभाषी तरंग फलन है। तब हर्मिटी संकारक की परिभाषा से अपन क्या लिख सकते हैं, तब हर्मिटी संकारक की परिभाषा से, तब हर्मिटी संकारक की परिभाषा से डेफिनेशन क्या कहती है इसकी आपको पता है, अपन क्या लिखते हैं डेफिनेशन में कि एक बार आपका ऑपरेटर ए साई के साथ स्टार बाहर फाई डीवी बराबर एक आपका बार क्या हो जाएगा, हाँ, साई स्टार बाहर, और ये ए ऑपरेटर किसके साथ लग जाएगा, फाई डीवी के साथ, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अपन ऑपरेटर पी लेकर चल रहे हैं, यहाँ अपन ऑपरेटर ए की जगह क्या लगाएंगे, कोई सा भी हो सकता है संकारक, तो यहाँ हो गया आपका पी, ठीक है। और इसी प्रकार यहाँ क्या हो गया आपका पी। अब एक चीज़ देखिएगा, मैं ये लिमिट लगा सकता हूँ भाई, आपकी जो तरंग फलन है इसके मध्य हो सकती है माइनस अनंत से लगाकर प्लस अनंत, इससे बाहर तो अपन किसी चीज़ को होती ही नहीं, कल्पना ही नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे अपन यहाँ पर लिमिट लगा सकते हैं कि कोई भी आपकी वेव फंक्शन है वो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी के बीच में हो सकती है, माइनस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, अपन यहाँ पर ऐड किया कि अपना जो सुपरिभाषित तरंग फलन है वो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी के मध्य हो सकता है, ठीक है। आप चाहो तो इसको वापस चेंज कर सकते हो, कैसे, माइनस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी, अगर मैं इसको अंदर ले लेता हूँ, ध्यान से देखिएगा आप, अगर मैं इसको अंदर ले लेता हूँ तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा, स्टार को अंदर लेंगे कॉम्प्लेक्स कंजुगेट, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका माइनस हो जाएगा, माइनस फाइव डी वी बराबर minus infinity plus infinity psi star P phi D V. Okay, अब अपने को पी का मान पता है, आप चाहो तो पी का मान भी रख सकते हो। जब आप पी का मान रखोगे तो अपने पास क्या इक्वेशन हो जाएगी, माइनस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी, ये माइनस आपका ऐसे कैसे ही चल रहा है, ठीक है, और पी का मान कितना होता है minus iota h cross del, यही है minus iota h cross del, psi को अपन ने अंदर ले लिया ना, साई अंदर ले लिया इसलिए माइनस आया, साई स्टार फाई डी वी बराबर इधर भी रखेंगे अपन माइनस इन्फिनिटी से plus infinity psi star P की जगह अपन क्या लिखेंगे वही iota h cross del phi d V. ये अपने पास एक इक्वेशन ऐसे बन जाती है, ठीक है। आप चाहो तो इस इक्वेशन को वापस चेंज कर सकते हो, कैसे चेंज होगी अपनी इक्वेशन, ये माइनस माइनस आपका क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, और इस आयोटा एच क्रॉस को आप क्या करो बाहर निकाल दो, ठीक है। तो अपने पास फाइनली इक्वेशन क्या हो जाएगी, iota h cross minus infinity से plus infinity, iota h cross minus infinity से प्लस इन्फिनिटी, और del psi star, del psi star phi d V, ये होगा del psi star phi d V बराबर माइनस इन्फिनिटी से plus infinity iota h cross iota h cross psi star phi, थोड़ा इसको इधर लिखते हैं ना यहाँ तक, क्योंकि मज़ा नहीं आएगा ऐसे। यहाँ तक देखिएगा अपने पास एक इक्वेशन आ जाती है ऐसे। अपन ने क्या किया कि अपने को बताना है कि प्रूव डेट दे जो आपका मोमेंटम ऑपरेटर है वो जी इक्वल टू होता है हर्मिशियन ऑपरेटर के, ये अपना क्वेश्चन था। तो अपने को पता है जो मोमेंटम ऑपरेटर होता है वो क्या होता है, minus iota h cross del, ये इसकी वैल्यू होती है। तो अपने को पता है हर्मिशियन जो ऑपरेटर होता है उसकी परिभाषा से अगर आपके पास दो फलन है साई वे फाई, दो सुपरिभाषित तरंग फलन है, तो अपन इसको ऐसा लिख सकते हैं हर्मिटी संकारक की परिभाषा से माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी एक बार साई के साथ लगेगा और एक बार फाई के साथ लगेगा, ठीक है। अब अपने को पी का मान पता है, मैंने साई स्टार अंदर लिया, हमेशा ध्यान रखिएगा इसको जब अपन अंदर लेंगे तो ये मान माइनस में हो जाता है, ये मान आपका ऐसे हो गया। फिर पी ऑपरेटर का मान आपको पता है ये minus iota h cross del psi star बराबर फाइव डी वी बराबर, इधर भी अपन मान लिख दिया। अब मैं क्या करूँगा, एल एच एस लेके सोल्व करूँगा। एल एच एस से अगर आर एच एस आ जाती है तो इसका मतलब संवेग संकारक क्या होता है, हर्मिटी संकारक। इसी प्रकार ऊर्जा संकारक में भी अपन ऐसा कैसे ही करेंगे। तो इसको अपन चाहे तो थोड़ा और सेट कर सकते हैं, अपने पास स्पेस कम है, मैं ऊपर से मिटा रहा हूँ, ठीक है। तो ये अपन ने मिटाया और अपने पास अब हो जाएगा, स्पेस कम है ना इसलिए करना पड़ेगा अपने को। तो यहाँ से ये माइनस माइनस आपका क्या हो गया, प्लस हो गया, और आयोटा एच क्रॉस को आप बाहर ले लीजिए, आयोटा एच क्रॉस आपका बाहर, माइनस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी हाँ del psi star phi D V, ठीक है, del psi star phi D V बराबर, यहाँ पर भी आयोटा एच क्रॉस आपका बाहर, आयोटा एच क्रॉस आपका बाहर, minus infinity plus infinity psi star psi star phi D V, ये चीज़ अपने को बतानी, ठीक है। आप चाहो तो इसको अंदर भी रख सकते हो या बाहर भी ले जा सकते हैं अपन, ठीक है। तो आयोटा एच क्रॉस इसको अपन अंदर ही रहने देते हैं, इसको अपन बाहर नहीं निकालते हैं। Iota h cross del phi D V, ये आपकी बन गई समीकरण नंबर दो। अब अपन लेंगे एल एच एस, समीकरण दो के एल एच एस से लेफ्ट हैंड साइड सोल्व करेंगे और अपने पास राइट हैंड साइड आ जाएगी। तो समीकरण दो का एल एच एस क्या कहता है, अभी तो एरेनफेस्ट थ्योरम बहुत लेंथी लेंथी टॉपिक आने वाला है इसके अंदर। समीकरण दो का एल एच एस लिख देंगे अपन कि minus infinity plus infinity iota h cross del psi star iota h cross del psi star phi D V, ठीक है। अब आपको इसका इंटीग्रेशन करना ना, अपन यहाँ पर दो पद बना लेते हैं, पहला पद ये हो गया और सेकंड पद आपका ये हो गया। एक फॉर्मूला होता है, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ साइड में जो आपने कर रखा है। अगर आपके पास दो पद होते हैं, ठीक है, अगर आपके पास कितने पद हो, यहाँ पर दो पद हो, तो आप इनका अवकलन कैसे करते हो आपको पता है कि फर्स्ट ऐसा का ऐसे ही सेकंड का इंटीग्रेशन, इसका मान क्या होता है, फर्स्ट आपका ऐसा का ऐसे ही, ठीक है, और आपका सेकंड का क्या हो जाएगा इंटीग्रेशन। ऐसे करते हो जब आपने पास दो पद होते हैं, फर्स्ट ऐसा कैसे ही आपका सेकंड का इंटीग्रेशन माइनस माइनस वापस इंटीग्रेशन का साइन, फर्स्ट का अवकलन, फर्स्ट का क्या करते हो आप अवकलन, एंड सेकंड का वापस क्या हो जाता है यहाँ पर इंटीग्रेशन हो जाता है, एंड सेकंड का आप क्या कर देते हो वापस इंटीग्रेशन डीवी। ये फॉर्मूला होता है, आपने मैथमेटिक्स के अंदर पढ़ रखा है। जब आपके पास दो पॉइंट हो जाते हैं यहाँ पर तो अपन दो पॉइंट का अवकलन इस प्रकार करते हैं, फर्स्ट और सेकंड दो टर्म्स है, तो फर्स्ट ऐसा कैसे ही सेकंड का इंटीग्रेशन हो जाएगा, माइनस वापस लिमिट लगेगी आपकी, ये वाली लिमिट है ना, लिमिट लगेगी, फर्स्ट का डिफरेंशियल करोगे और सेकंड का क्या करोगे आप इंटीग्रेशन करोगे। तो यहाँ पर अपन वही चीज़ कर रहे हैं, मैंने ये सेकंड पद बना लिया, ये आपका क्या हो गया फर्स्ट वाला पद हो गया। तो अपन इसको ऐसे लिख सकते हैं, आयोटा एच क्रॉस आपका बाहर चलने दीजिए, आयोटा एच क्रॉस अपना बाहर, फर्स्ट ऐसा का ऐसे ही फाइव, और इसका डिफरेंशियल करोगे तो एक यूनिट कम हो जाएगी भाई, डेल साई स्टार है तो एक क्या हो जाता है आपको पता कम हो जाता है, ठीक है। साई स्टार आप यहाँ पर लिमिट लगा दोगे माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी, ठीक है। फिर माइनस माइनस करके वापस इंटीग्रेशन सिंबल, ये हो गया अपना इंटीग्रेशन सिंबल, ठीक है। और इंटीग्रेशन सिंबल होने के बाद वापस वही minus infinity plus infinity, first का आपको अवकलन करना है, फर्स्ट का अवकलन करोगे तो डेल फाई, फर्स्ट का अवकलन क्या हो गया आपके पास डेल फाई, और लास्ट में क्या हो जाता है आपके पास साई स्टार डीवी, ये अपने पास ऐसे टर्म्स आ गई। ओके, अब आप आइए मेरी तरफ ध्यान से देखिएगा, अपने यहाँ पर कैसे किया, ये आपका पहला पद हो गया और ये आपका क्या हो गया सेकंड टर्म्स होगी, ठीक है। तो फर्स्ट आपका एटीजी ऐसा कैसे ही, फर्स्ट को अपने कोई चेंज नहीं किया, आपको पता है अपन समाकलन करते हैं ना, अपन यहाँ फिजिक्स में ऐसे करना है, जब आपको पता है del square x upon del x square होता है, आप इसका इंटीग्रेशन करोगे तो कितना हो जाएगा, ऐसे एक वैल्यू कम हो जाती है अपने पास। तो यहाँ पर भी यही चीज़ हो रहा है कि डेल साई स्टार था तो अपने पास क्या रह गया साई स्टार, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी, ठीक है। आगे चले माइनस माइनस वाला सिंबल, फिर उसके बाद वापस इंटीग्रेशन का सिंबल, पहले का अवकलन। अब आपको पता है कोई वैल्यू v है, आप इसका अवकलन करोगे तो क्या हो जाएगी dv हो सकती है, या अपन क्या लिख सकते हैं डेल we, भाई उसके साथ कुछ वैल्यू ऐड हो जाएगी। तो फाई का अवकलन क्या हो गया डेल फाई डॉट, इसका एक बार अवकलन ऐसा कहते हैं साई स्टार, इसका अपन समाकलन करेंगे साई स्टार dv, ठीक है। अब आप एक चीज़ ध्यान से देखिएगा कि अपने तरंग फलन का नॉर्मलाइजेशन पढ़ा था, तरंग फलन, तो उसमें अपन ने देखा था कि तरंग फलन हमेशा सुपरिभाषित होती है और इसका मान परिमित होता है, फाइनाइट होता है। तो इसका मतलब जैसे ही माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी अगर आपको तरंग देखनी है तो वहाँ तरंग आपकी शून्य हो जाएगी, क्योंकि अपने को कोई मान पता नहीं यहाँ पर। तो आप लिखोगे यहाँ पर कि चूंकि माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी पर आपकी जो साई होती है वो क्या होती है, शून्य होती है। माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी पर साई शून्य होता है। ये हमेशा ध्यान रखना, साई हो या डेल साई हो या डेल स्क्वायर साई हो, कुछ भी हो, वो मान हमेशा क्या होगा, शून्य होगा, क्योंकि ये फाइनाइट होता है, परिभाषित होता है, और यहाँ पर अपन इस चीज़ को परिभाषित नहीं कर सक रहे हैं। आगे चलिए, जब ये आपका शून्य हो गया जिसका मतलब ये मान अपने पास बच गया, ठीक है। और ये मान अपने पास बचने का मतलब आपके पास क्या हो गया कि एक बार आप लिख सकते हो इसको आप वापस, आयोटा एच क्रॉस ये मान जीरो माइनस माइनस इन्फिनिटी से plus infinity del phi dot psi star D V, ये आपके पास मान बच गया है ना, माइनस इन्फिनिटी से plus infinity del phi dot psi star D V. Okay, आगे चलिए, फाइनली अपन इसको वापस क्या लिख सकते हैं, बराबर माइनस बाहर, माइनस बाहर आपका अंदर चला जाएगा ये मान, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी, इस मान को मैं अंदर ले गया तो आपके पास हो गया iota H cross del phi dot psi star D V, ऐसे लिख सकते हैं अपन। माइनस अंदर गया आपका तो minus iota H cross del phi dot psi star D V. Okay, अब एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिए, यहाँ माइनस आएगा जो अपन ने नहीं लिख रखा है, आप देखिए माइनस में आएगा मान। अब आप इस मान को ध्यान से देखिएगा, अपन इसको वापस क्या लिख सकते हैं, minus infinity plus infinity, psi star को पहले लिख दीजिए, साई स्टार आपका पहला आ गया और अंदर क्या हो गया आपके पास माइनस, ये माइनस अंदर चला गया, iota H cross del phi dot D V R H S, बस हो गया आपका H V. L H S solve किया और अपन आर एच एस लेकर आ गए। आपको क्वेश्चन ऐसे ही करना है, ध्यान रखिएगा, बार बार नहीं बताऊंगा मैं आपको। अपन क्या लेके चलेंगे यहाँ पर, एल एच एस लेकर चले अपन, और एल एच एस लेकर चलने के बाद अपने पास आर एच एस आ जाता है, तो अपने को ऐसे ही सारे क्वेश्चन सोल्व करने, ठीक है। तो अपन ने देखा कि सिद्ध करो कि जो संवेग संकारक होता है वो आपका क्या बन जाएगा, हर्मिशियन ऑपरेटर बन जाएगा। तो इस प्रकार अपन बता सकते हैं, समीकरण लिखी और इसका एल एच एस लिया, एल एच एस को सोल्व किया अपन ने। और ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी पर आपका साई है वो हमेशा क्या रहेगा, जीरो रहेगा। इस चीज़ को आप भूलिएगा मत ही कि माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी पर अपना साई क्या होता है, शून्य होता है। तो आज बस इतना से ही पढ़ेंगे। आज के क्वेश्चन अपने को और करना है कि ऊर्जा संकारक कैसे हर्मिटी संकारक होगा और हैमिल्टोनियन संकारक भी कैसे हर्मिटी संकारक होगा, अपन ने तीन बताए थे। तो इससे अगले वाली क्लास में मैं आपको करूँगा कि सिद्ध करो energy operator is Hermitian operator and Hamiltonian operator is Hermite operator. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोई सा भी क्वेश्चन आपको पूछ सकते हैं, इसलिए हर एक चीज़ आप ध्यान से देखिएगा। तो उम्मीद करूँगा आज की क्लास आपको अच्छे से समझ में आ गई हो। कोई भी दिक्कत हो तो आप मेरे को पूछ सकते हो। तो आज की क्वेश्चन जो जनरली अपन ने किए वही अपन लिखेंगे। क्वेश्चन क्वेश्चन हो जाएगा आपका prove that the momentum operator, prove that, question क्या हो जाएगा आपका, prove that the momentum operator is minus iota h cross del by del x and energy operator, energy operator iota h cross del by del t, ठीक है, एक ये प्रूव करना। दूसरा question, prove that, prove that the momentum operator, prove that the momentum operator minus iota h cross del, जो किसका मान है आपका पी का मान, is Hermitian operator, is Hermitian operator, ठीक है। ये दोनों आपको क्वेश्चन करने हैं जो मैंने आज आपको करवाए। पहला क्वेश्चन तो क्या है आपका, पहला क्वेश्चन आपका कि prove that the momentum operator, जो संवेग संकारक होता है वो इज कितना होता है, minus iota h cross del by del x, and energy operator जो ऊर्जा संकारक होता है कितना होता है, iota h cross del by del t. Question करा रखा है। और एक क्वेश्चन लिखा मैंने कि prove that the momentum operator, जो आपका संवेग संकारक होता है minus iota h cross del, वो क्या होता है, इज हर्मिशियन ऑपरेटर। अभी मैंने सेकंड क्वेश्चन कराया है, वही आपको यहाँ पर करना है। तो आज के लिए बस इतना सही। अपना कीमती समय देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।